Hello everyone, good morning. Swarupa blog में आप सभी को स्वागत है। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ ठीक हो। अभी से मैं एक न्यू ब्लॉग स्टार्ट कर दिया और बन रहा था क्या दोपहर की लंच, और मैं आजकल बहुत जल्दी बना देती हूँ, इसीलिए आप सबको गुड मॉर्निंग भी बोला। अभी बज रहा था ग्यारह और ग्यारह बजे मैं खाना बना लूँगी, तो मतलब ग्यारह बजे मैं शुरू करूँगी तो एक बजे तक हो जाएगा। बीच बीच में मेरा बेटी को नहा के देना, दूध पिलाना, दूसरा काम करना। तो अभी मैं अरहर की दाल इंडक्स में बैठा दिया था और आधा घंटा के लिए ना मैं भिगा के रख दिया था अरहर की दाल, तो अच्छा से गल जाएंगे एक ही सीटी में, और एक सीटी में अच्छा से गल भी गया था। और मैं चावल भी भिगा के रख दिया, और चावल भिगाने से ना ये वाला चावल एक घंटा भिगाओ तो अच्छा बन रहा है, कोई दूसरा चावल जैसे लेके आता है ना, भिगा के रखो तो ख़राब भी हो जाता है, कुछ पता नहीं चलता क्या करना। तो अभी आ, मैं ये सोच रही थी अरहर की दाल और सब्जी मैं नहीं बनाऊंगी आज। आज patta gobhi और गाजर दोनों मिक्स करके ना एक कुछ बना देते, क्या बनाऊँ मैं सोच सोच के काट रही थी। अभी मैं देख लेती हूँ क्या बनना है। फिर मैं आ, सोची अभी सब्जी तो मैं बनाऊंगी नहीं, लेकिन मैं पकौड़ा बना देती हूँ दोनों को मिक्स करके। अरे ये जो मशीन है ना चॉप करने वाला, सच में बहुत हेल्प करता है। मैं अभी लेके आई थी ये और बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा सब्जी डाल के ना उसको चॉप करना पड़ता है, ज़्यादा डाल देने से वो नहीं होता है। तो एक सीटी में मेरा दाल गल गया था तो मैं बैठा दिया था चावल, लेकिन खाना अभी मैं बनाऊंगी नहीं, दाल को उबाल के रख दिया और चावल में बैठा दिया। जैसे ही बारह बज जाएगा उसके पहले मेरा बेटी को नहा के देंगे और दाल को लगाएंगे तड़का। और फिर एक पकौड़ा, मतलब इसका जो मिक्स पकौड़ा बन रहा है ना, इसमें डाला था थोड़ा सा अदरक, दो प्याज, हरा मिर्ची। हरा मिर्ची जब मैं उसमें कद्दूकस किया ना, मैं मेरे को यही लगा वीडियो ऑन है, लेकिन वो बंद था, तो आप सबको मैं दिखा भी नहीं पाया। तो उसमें इतना सारा तो डाल दिया, अभी बाद में जो डालूंगी मैं बाद में बताती हूँ। पहले मैं दाल को तड़का लगा देते हैं। तड़का लगाने के लिए मैंने कुछ भी नहीं डालूंगी, बस लहसुन का ही तड़का लगाऊंगी। कढ़ाई में सरसों का तेल डाल देंगे और लहसुन काट के कद्दूकस करेंगे, कूटेंगे, कूट के डालेंगे। तो वो है ना ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा दरदरा कूट के डालो, आ, बहुत अच्छा बनता है। और अरहर की दाल में ना लहसुन का तड़का बहुत अच्छा लगता है। मैं तो हमेशा लहसुन का तड़का ही देती हूँ। तो तेल में डाल दिया था, राई डाला, जीरा डाला और सूखा मिर्ची, उसके बाद लहसुन डाल दिया। और खूब सारा लहसुन डालना बहुत अच्छा लगता है। तो अच्छा से लहसुन को जैसे भून लेंगे ना, थोड़ा सा खुशबू निकल जाए, उसके बाद डाल देंगे एक टमाटर। और जैसे दाल बन जाता है ना, उसका पहले आप इमली भी डाल सकते हो, जो खट्टा करना तो इमली भी डाल सकते हो, लेकिन मैं एक टमाटर डाल दिया था, इमली नहीं डालूंगी। ऐसे तो मैं अरहर की दाल इमली डाल के ही बनाती हूँ, कभी कभार ऐसे भी बनाते तो टेस्टी बन जाता है। कैसी भी बनाओ टेस्टी बनता है, है ना।
अपना खुद का खाना सब टेस्टी बोलते हैं, जब दूसरा कोई तारीफ़ करे तो ही अच्छा लगता है, खुद का तारीफ़ नहीं करना चाहिए। तो मेरा दाल हो गया, अभी मेरा दाल और चावल बन गया। तो अच्छा से ना गैस को ना साफ़ कर लूँगी, पता नहीं मेरा यह बहुत ख़राब आदत है, खाना एक बनाती हूँ फिर चूल्हा साफ़ करती हूँ, फिर दूसरा बनाती हूँ फिर साफ़ करते हैं। एक सूखा वाला और एक गीला वाला, हमेशा कपड़ा रहता है मेरा किचन में। तो अभी देखो जब नमक मिला के रख दिया था ना तो अच्छा से इसका जो पानी है वो निकल गया और पूरा पानी को ना फेंक देना है। जो patta gobhi का खुशबू है ना वो पानी के साथ निकल जाता है। ऐसे उबालने के बाद जैसे पानी फेंक दो तो वो patta gobhi का जो खुशबू वो चला जाता है, ऐसे नमक मिला के भी रख दो तब भी चला जाता है। patta gobhi में अभी मैं डाल दूंगी बेसन और चावल का आटा। चावल का आटा मैं दो चम्मच डाला था, बेसन भी दो चम्मच डाला था, एक अंडा डाला। तो मिलाने के बाद मुझे थोड़ा सा गीला लग रहा था तो फिर दोबारा मैं फिर डाल दिया था। मतलब थोड़ा सा ना हार्ड होना चाहिए, ऐसे गीला बिल्कुल फिर वो पकौड़ा अच्छा से बनेगा नहीं। तो मैंने डालने के बाद अभी ठीक है, तो अभी इसको ढक के रख देंगे। और उसका बीच में मेरा हस्बैंड आके ना मछली दे के गया, तो मैं अभी ना ग्रेवी वाला मछली नहीं बनाऊंगी, मेरा बेटा के लिए दो तीन पीस उठा के रख देंगे फ्रिज में, आ, क्योंकि वो दोपहर में आके खाना नहीं खाता है, वो पौने चार बजे तक आते हैं तो फिर ट्यूशन चला जाता है। और मैं दोपहर का खाना और सुबह का जो लंच होता है ना, मैं दोनों पैक करके भेजती हूँ। दो जगह सब्जी, दो जगह रोटी, जो भी मैं बनाती हूँ रोटी पराठा अलग अलग जगह में भेज देते हैं और सुबह का नाश्ता करके जाता है। तो अभी मछली को कर देते हैं फ्राई, मछली फ्राई करूँगी, उसके बाद मैं पकौड़ा बनाऊँगी और दाल चावल तो पहले ही बन गया। उसके बाद मेरा बेटी को खाना खिलाऊंगी। परी को खाना खिला के जैसे मैं सुला सुला देती हूँ ना, उसके बाद एकदम निश्चिंत हो जाते हैं मेरा काम, क्योंकि जब वो सो जाती है ना उसके बाद जो भी छोटा मोटा काम रहता है मैं कर लेती हूँ। फिर दोपहर का लंच ना आराम से बैठ के मैं कर सकती हूँ, नहीं तो मेरा बेटी ना बहुत बकबक करती है, पूरा दिन का उसका बकबक ख़त्म ही नहीं होता है। तो अभी आज ना मेरा पसंद के खाना बनाया, दाल के साथ मछली फ्राई बहुत टेस्टी लगता है। बस मैंने बना दिया, इसके वजह से ना मैं ग्रेवी नहीं बनाया मछली का, लेकिन दूसरा दिन बनाऊंगी, मछली और चावल बना देंगे। आ, तो अभी मछली को अच्छा से फ्राई कर लेती हूँ, उसके बाद बैठाऊंगी दूसरा कढ़ाई और बनेगा पकौड़ा। फिर मैं परी को खाना खिलाऊंगी। तो इतना जल्दी जल्दी ये है ना, कढ़ाई बहुत ज़्यादा पतला है तो जल्दी बन रहा था, जल्दी मछली फ्राई हो जाए ना तो वो अंदर से कच्चा रह जाता है। इसके वजह से धीरे धीरे फ्राई करते करते ना आ, मेरा जो तेल है वो पूरा जल गया एकदम। वो तेल पे फेंक देंगे, दूसरा फिर तेल डाल के ना उस बेटा का मछली फ्राई करूँगी, क्योंकि एकदम काला जैसे हो गया है। और ये बन रहा था पकौड़ा, सच में ये पकौड़ा जब चावल के साथ खाया ना इतना टेस्टी लगा। लेकिन वो भी धीरे धीरे फ्राई करना है और अच्छा से फ्राई करोगी तभी वो अंदर तक ना एकदम कुरकुरा बनेगा। जब कुरकुरा नहीं बनेगा ना तो बेसन बेसन जैसे लगता है, तो धीरे धीरे उसको फ्राई करना है।
और अभी बस इतना ही फ्राई करूँगी, हम तीनों का हो जाएगा। बेटा जब रात को खाएँगे ना, तब मैं बेटा के लिए अलग से फ्राई करके दूँगी। मेरा परी को एक दिया था मैंने ना जब सब कुछ काट काट रहा था ना, जैसे patta gobhi, गाजर, उस टाइम ना मिर्ची बहुत सारा डाल दिया था, एकदम ध्यान से ही हट गया था, क्योंकि बेटी पकौड़ा बहुत कम खाती है। तो आज गाजर और patta gobhi का बनाया था तो बेटी एक दो चावल के साथ मिला के मैं दे सकती थी, लेकिन तीखा के वजह से ना नहीं खा पाई बेटी। तो अभी गर्म पानी भी मैंने कर लिया और गर्म पानी थोड़ा ज़्यादा बना के रख देती हूँ, उसमें ठंडा पानी मिला देते हैं। और अभी मेरा बेटी का खाना लेके जा रही हूँ क्योंकि अभी एक बज गया, तो एक बजे मैं शुरू करूँगी ना तो फिर डेढ़ बजे तक, पौने दो बजे तक ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद ना दो पंद्रह तक मैं सुला दूँगी बेटी को। और मेरा हस्बैंड आते हैं तीन बजे, ढाई बजे तीन बजे आते हैं, तो उसका पहले मैं बेटी को सुला दूँगी। तो अभी मैं लेके जा रही थी एक पीस मछली और एक पीस पकौड़ा मैंने ले लिया, पता नहीं वो खाएगी कि नहीं, आ, तीखा नहीं लगेगा तो खा लेंगे। पर ये अभी दूसरा रूम में ना मोबाइल देख रही है, आप सबको मैं दिखाती हूँ कैसे सो के मोबाइल देखती है। देखो ऐसे सो के ना मोबाइल देखती है। तो चलो अभी आप सबको कर देते हैं बाय बाय, फिर मिलेंगे दूसरा ब्लॉग में। जो भी मैं खाना बनाऊंगी दूसरा दिन फिर आप सबको शेयर करूंगी। तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर लेना मेरा वीडियो अच्छा लगे तो।